करनाल के बड़ा गाउ में उस वक्त हड़कंप मच गया जब मुस्दिम समुदाई की महिला और उसकी बेटी पर जमानत पर बहार आये आरोपी ने अपने साथी के साथ मिलकर चाकू से हमला कर दिया मा बेटी के चीक पुकार सुनकर आसपास के लोग इखटा हो गए लोगों के भीड देखकर दोनों आरोपी मौके पर ही बाइक छोड़ कर फरार हो गए आनन फानन में मा बेटी को अस्पताल में भरती करवाया गया जुसके बाद हमले से गुस्सा इभीड ने सडक पर जाम लगा दिया मतलब हम कुछी नि कहते कुषी को मैरे मुभीपागा इसको आरोप आप सर्पाद आपको अपर दावी करते हैं अपर शुल्मानादर इसलिए कोई गारवाई निकरते हैं आप च्कुप आपकों जानकारी के मुताबिक शमा अपनी मा नसीमा के साथ घर के पास बनी डेरी से दूध लेने गई थी इस दोरान आरोपी भी अपने साथी के साथ बाइक पर आया और आते ही उसने शमा और उसकी मा नसीमा पर चाकू से हमला कर दिया जिसके बाद दोनों मा बेटी ने आरोपीयों को पकड़ने के लिए काफी शोर मचाया लेकिन जब तक लोग कुछ समझ पाते दोनों आरोपी मौके से फरार हो गए वारदात के बाद गाउं में मुस्दिम समाज के लोग एक अत्रित हो गए और आरोपीयों के गरफतारी के मांग को लेकर बड़ा गाउं के सड़क पर जाम लगा दिया जाम की सूचना मिलते ही कुझपुरा थाना प्रभारिक पुल्दीप सिंग सीन के साथ मौके पर पहुँचे और जाम खुलवाने का प्रियास किया लेकिन परिजन नहीं माने करीब दो घंटे के बाद ऐसाचो के आश्वासन के बाद लोगों ने जाम खोल दिया वही कुझपुरा थाना के सेच्चो कुलदीप सिंग ने बताया कि आरोपी छोटू ने छे महीने पहले भी देसी पिस्तॉल से फाइरिंग की थी जुसके बाद आरोपी को जेल भेज दिया गया था अब आरोपी जमानत पर बाहर आया हुआ है परिजनों के शिकायत पर माम लड़की और माहा पर लगया लगिए लेकिन गिरिफ्तार नहीं तो इसको लेकिन चोट तो मारी थी और ओपी है पहले भी भी चलाई थी तो उसको इस में अई ने बाद किस्ता गोली चलाई थी फिलाल दोनों घायल माबेटी का इलाज कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज में चल रहा है दोनों के हालत इस्थिर बताई जा रही है अब देखना होगा पुलिस आरोपियों को कब तक गिरफतार कर पाती है करनाल से ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब केस्टी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद झाल झाल झाल